आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ की बात करेंगे, ठीक है। आज हम बात करेंगे किस तरीके से हम ट्रैप में फंसते जाते हैं किसी के friendzone की हम बात करेंगे कि कैसे ज़रूरी है यहाँ से बाहर निकलना। डार्क फोर्टी कूपन कोड आपको यूज़ करना है। जैसे ही आप ये कूपन कोड यूज़ करेंगे, आपको ये पूरा का पूरा कोर्स जो कि डार्क साइकोलॉजी का है, ये मात्र छः सौ रुपये का मिल जाएगा, ओनली सिक्स हंड्रेड। तो सबसे पहले तो आपको इस कूपन कोड को यूज़ करके अपनी ज़िंदगी संवारनी है। और जिस friendzone की हम बात कर रहे हैं वो बहुत अच्छे से हमने इसमें समझाई है कि किस तरीके से आप एक टॉक्सिक रिलेशनशिप या जो होने वाला है उससे बाहर निकलें और अपना आत्मसम्मान जो है वो बचा के रखें और ऐसा माहौल क्रिएट करें कि लोग आपके पीछे पड़े, ना कि आप लोगों के पीछे पड़े। तो ये dark forty coupon code use करिए। दस दिन बाद से क्लास शुरू हो जाएगी, बीस जुलाई से, इसीलिए हमने अच्छा खासा टाइम दिया है। टेलीग्राम ग्रुप हम अट्ठारह जुलाई को ही बनाएंगे। डॉक्टर मयूरिका दास जो कि खुद एक साइकोलॉजिस्ट है, वो ये क्लासेस कंडक्ट करेंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो देखो, friendzone होता क्या है, हम सबको पता है कि इसमें कोई आदमी या कोई औरत कोई भी हो सकता है, ठीक है। वो ये बोलता है, वो आपको बहुत ही मतलब हो सकता है आप उसको पसंद करते हो और वो आपके पास आएगा, आपसे एकदम कोजी होके रहेगा या रहेगी बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है। जब भी उसको ज़रूरत होगी वो आपको बुलाएगा और आपकी बहुत ही क्या कहते हैं आंखें चमक जाएगी, अरे वाह क्या बात है, ये तो आ, मेरे लिए ही है, मुझे ही बुला रहे हैं या रही है। आप जाएंगे, सारा काम करेंगे, लेकिन जैसे ही बोलेंगे कि चलो हम शादी करते हैं या चलो अब हम एक स्टेप आगे लेते हैं, वैसे ही अरे यार ये नहीं होना है, मैंने तो सिर्फ तुमको अपना दोस्त समझा था, तुम कहाँ घुसे जा रहे हो यार, तो ये मत करो, प्लीज स्टे अवे, मेरी इसमें एक्सपर्टीज नहीं है तो मैं I am out, सीधा। तो अब इसमें कट जाता है बहुत लोगों का, कहते हैं यार बताओ, लेकिन फिर भी वो उसमें उलझे रहते हैं, ठीक है। तो जैसे ही आप वहां से बाहर आने की कोशिश करेंगे, वो फिर उनका मैसेज आएगा, अरे तुम चले गए, ऐसा थोड़ी ना होता, अब तुम मेरे दोस्त भी नहीं रहोगे। लेकिन आप उस ट्रैप में फंस चुके हो, आपको उनकी आदत लग चुकी है, तो आप फिर उसमें घुसोगे और ये करते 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 बहुत टाइम बीत जाएगा, उसकी कहीं शादी हो जाएगी और आपको कुछ नहीं मिलेगा या हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा जेंडर बायस इसमें लड़का लड़की दोनों ही आते हैं, दोनों के साथ ही होता है, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर अच्छे, हम अच्छे हैं, अच्छे लोगों के साथ ही ऐसा होता है। पहले अंदर झांक के देखो तुम अच्छे हो कि नहीं हो। ये बहुत ही रेलेवेंट इशू है दोस्तों, क्योंकि ये अनहिडन है और डिस्पाइट ये बहुत लोगों के साथ हो रहा है। अब इसका कोई सर्वे तो होगा नहीं, लेकिन ये बहुत लोगों के साथ होता है, मैक्सिमम लोगों के साथ होता है, स्पेशली वो जिनका माइंड बहुत वल्नरेबल होता है।
तो हमने इसी को बहुत अच्छे से अपने डार्क साइकोलॉजी के कोर्स में समझाया है कि कैसे आप इससे बाहर निकलेंगे, ठीक है। तो अब करना क्या है, मान लीजिए कि अगर आप इसमें फंस गए हैं, कुछ पैटर्न्स देखिए कि पहली बात, सबसे पहले आप खुद ही बात कर रहे हैं क्या, आप ही फर्स्ट है जो आपको मैसेज, आप उनको बार बार मैसेज कर रहे हैं, बार बार उनको पोक कर रहे हैं, आप ही हैं क्या, मैसेज भी आप, कॉल भी आप, और उनका वेट कर रहे हैं कि कब रिप्लाई आएगा, और रिप्लाई क्या एक लाइन में आ रहा है, पांच छह वर्ड्स में आ रहा है, ये देखिए, ठीक है। क्या वो इंटरेस्टेड है, वो आपको टाल रहे हैं। जब भी वो आपको कॉल करते हैं सिर्फ काम के लिए करते हैं कि ये काम कर देना, यहां पे आ जाना। जब भी आप उनसे सीरियस होने की बात करते हैं तो वो टाला मटोली करते हैं, आपको कोई प्रॉपर आंसर नहीं मिलता है। आपको ऐसा लगता है कि आप ही सब कुछ कर रहे हैं और उधर से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, बस मैं ही मरे जा रहा हूं, मैं ही किए जा रहा हूं, हर चीज मैं ही कर रहा हूं, उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, ऐसा है। तो अगर ये सारी चीजें हैं तो आप भयानक friendzone में हैं, ठीक है, आप फंस गए हैं। तो अब इसमें क्या करें, निकलिए इससे। कैसे निकलेंगे? सबसे पहले तो फर्स्ट थिंग, अच्छा बनना है ना आपको, तो अच्छा ही अपने लिए सोचिए। सबसे पहले आप खुद को अच्छा बनाइए, आप अपने ऊपर दया करिए। तो पहले देखिए क्या आपकी जिंदगी से इफेक्ट हो रही है, अगर हां तो that's it, छोड़ दीजिए। दूसरा पॉइंट ये है, हमको अक्सर ऐसा लगता है कि हम अकेले हैं, अगर वो इंसान चला जाएगा तो हम क्या करेंगे। ऐसा नहीं है, तू नहीं तो कोई और सही, कोई और नहीं तो कोई और सही, बिल्कुल सही बात है। बहुत सारे लड़के लड़कियां हैं, don't worry, आपको मिल जाएगा। देखिए वक्त के पहले और वक्त, वक्त से पहले कुछ नहीं होता है, हर चीज वक्त पे ही होती है। तो आपको ये समझना है कि भाई अकेले नहीं हैं हम, बहुत सारे और लोग हैं जो आएंगे, साथ में रहेंगे, हाथ बटाएंगे, हाथ में हाथ मिला के हम लोग चलेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, सब हैं। दो साल बाद आपको याद भी नहीं रहेगा ये इंसान कौन था, आपको सच बता रहा हूं। बस ये आपका, आपको परेशान कर रहे हैं। वो इंसान जो है, वो इंसान आपसे इसलिए अटैच्ड है क्योंकि आप उसको अपना सारा वक्त दे रहे हो, उसकी हेल्प कर रहे हो, तो इसलिए वो आपका मत, आपसे मतलब निकाल रहा है, आपका काट रहा है कायदे से या काट रही है। तो क्या करें, बस यही जो मैंने बताया कि सबसे पहले तो पैटर्न समझे। Step one is to identify the pattern, ठीक है, आइडेंटिफाई दी पैटर्न, ओके, कि क्या ये सब सारी चीजें हो रही है मेरे साथ। स्टेप टू, कम आउट इस जोन से। इसके लिए क्या करना है, बता दो उनको खत्म कि भाई देखो ऐसा ऐसा है, अगर तुमको सीरियस हो तो बताओ, नहीं सीरियस हो तो मुझे बताओ, सीरियस नहीं है तो गोलमोल जवाब दे तो हटाओ। क्या होता है ना कि कई बार हम हद से ज्यादा अटेंशन देते हैं, और जब आप किसी को बहुत ज्यादा अटेंशन देते हैं ना तो उसकी वैल्यू खत्म हो जाती है। जैसे अगर अब जैसे बहुत सारी सरकारें हैं, जैसे पंजाब में या बहुत और जगह भी, ठीक है, कहीं बिजली फ्री है, कहीं पानी फ्री है, तो इससे पानी की वक़्त कम, लोग बहाते ही जा रहे हैं पानी, बिजली जलाते ही जा रहे हैं, तो फ्रीबीज डेंजरस होती है। तो आप भी बहुत सारी चीजें फ्री दे रहे हो उनको, आप अपनी वैल्यू ही नहीं करवा रहे हो, आपका आत्मसम्मान खत्म हो गया और ये कहीं ना कहीं आपको भी पता है। तो उस आत्मसम्मान को वापस लो। कहीं पे भी बोले अरे इधर आना है, हाँ हाँ मैं आ जाऊंगा यार, अभी आ रहा हूं, तुरंत आ रहा हूं, दौड़ के चले गए। इससे क्या संदेश जाता है? इससे संदेश जाता है कि आदमी खाली है, इसकी कोई वक़्त ही नहीं है। समझ रहे हो? आप बोलते हैं ना कि ऐसा क्यों होता है कि बुरे, बुरे नहीं, बुरा कोई नहीं होता है, बुरे से सब ज्यादा अट्रैक्ट नहीं, उन्होंने अपनी क्वालिटीज अपग्रेड की हुई है। अब बुरा को कोई पसंद नहीं करता, सिंपल सी बात है, और जो पसंद करता है वो बेकार ही है, उनकी जिंदगी हेल है। आप बहुत सभ्य रहिए, काइंड रहिए, लोगों की मदद करिए, लेकिन सबसे पहले अपनी मदद करिए, गलत मत सही है। आप अपनी आत्मसम्मान गिरा के, तो सबसे पहली बात तो ये आप समझिए कि आप अकेले नहीं हो, मतलब ये दुनिया के लिए बहुत सारे हैं। दूसरा पॉइंट आपको ये समझना है कि आपको अब टोटल तरीके से स्टेप टू में यही करना है कि आपको एकदम जो है नहीं बात करनी है, एकदम घोस्ट, घोस्टिंग जिसको कहते हैं ना, कोई स्टेटस चेक नहीं करना है, कोई फेसबुक चेक नहीं करना है, हो सके तो हटा ही दो, नंबर ही हटा दो। अगर आपको कोई खास, वो कितना भी पीछे पड़े, क्या वो मूवी नहीं देखी प्यार का पंचनामा, उसके क्या हाल होता है लिक्विड का, वो नहीं बनना है। तो कितना भी पीछे पड़े, हाथ पैर जोड़े, नहीं नहीं भाई, नहीं है तो नहीं है, मुझे नहीं आना, मुझे अपने ऊपर फोकस करना है। और जब आप अटेंशन कम देंगे ना, तब वो हो सकता है आपकी वैल्यू करना शुरू कर दे कि यार अरे बाप रे यार ये तो गजब ही निकला, मैंने क्या सोचा था और क्या निकला ये गजब। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है, बाउंड्रीज ड्रॉ करें कि भाई नहीं है, नहीं हो पाएगा। चौथा पॉइंट, आपको फर्क पड़ना कम हो जाना चाहिए। आप, आप ये रियलाइज करो कि यार इससे अब कुछ होगा नहीं। देखिए जो इंसान आपकी वक़्त नहीं कर रहा है, आपकी वैल्यू नहीं कर रहा है, क्या गारंटी है कि वो आगे जाके आपकी वैल्यू करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। यही हमने डार्क साइकोलॉजी में बताया, पूरी साइकोलॉजिकल प्रोसेस है ये। आप लूप में फंसते हो, आपका दिमाग इसमें फंस जाता है, और कैसे इससे बाहर निकलना है, कैसे ब्रेन वॉशिंग होती है, एक तरीके की ब्रेन वॉशिंग ही है, ठीक है, मैनिपुलेशन है, भयानक मैनिपुलेशन है, जो हमने अपने कोर्स में बहुत ही शानदार तरीके से समझाई है। समझ रहे हो, ये चीज है। तो वही बात है कि यहां से निकलना है बस आपको, तो बोलो कि नो मैं नहीं हो सकता मुझसे, ठीक है। आप ज्यादा, अ, ब्रेन वॉशिंग या फिर आप ज्यादा मैनिपुलेशन जो है वो मैं नहीं सहूंगा। आपको ये रियलाइज करना है कि मैं अभी तक मैनिपुलेट ही हो रहा हूं और कुछ नहीं हो रहा है मेरा, ये पूरा माइंड गेम्स ही चल रहा है तब से लेकर अभी तक। तो अब बहुत हो गया, अब मैं इससे बाहर निकलूंगा। बिजी रहो, ठीक है, हर बात मत मानो। हो सकता है आपका वो दोस्त हो, वर्क प्लेस में हो, तो कोई बात नहीं, वर्क प्लेस में हो तो भी आप थोड़ा सा अल्फा एटीट्यूड रखो कि नहीं करेंगे भाई, वर्क प्लेस में भी हो तो ठीक है भाई, मुझे जो सही लगेगा मैं वो करूंगा, तुम्हारे हिसाब से मैं नहीं चलने वाला। तुमको कहीं जाना है जाओ, तुमको कोई प्रॉब्लम है तो तुम कर लो, तुमको अगर तुम्हारा काम है, क्योंकि देखो मैंने क्या बताया कि आपकी अगर कोई केयर नहीं कर रहा है तो वो करेगा, आगे भी नहीं करेगा वो, आप परेशानी रहोगे जिंदगी भर, उसकी शादी से शायद शादी भी हो जाए ना तब भी आप परेशानी रहोगे, तो इससे कोई फायदा तो है नहीं रिलेशनशिप तो, मतलब जो कहते हैं ना कि पॉसिबल रिलेशनशिप, इसको वहीं खत्म हो जाना चाहिए। लोग तो आपको एक्सप्लॉइट करने के लिए बैठे ही हैं, बट आपको इतना ध्यान होना चाहिए कि मैं क्या मेरी लिमिट है, बस इससे ज्यादा क्रॉस नहीं हो सकती, that's it. Okay, तो आर्ट ऑफ इग्नोरिंग आपको सीखना पड़ेगा। आप एग्जिस्ट ही नहीं करते वो आपके लिए, ठीक है। बस हाँ हेलो बोले कि अरे तुम तो बात नहीं करते, क्या हुआ, तो बोल दो कि देखो भाई मैं अब थोड़ा सा मैं अपने ऊपर फोकस करना चाहता हूँ, that's it, और ज़्यादा कुछ नहीं है। अपने ऊपर फोकस करना है, बहुत चीज़ों में मेरा टाइम वेस्ट होता है, मुझे कोई रिजल्ट भी नहीं मिलता है, तो मुझे लगता है कि शायद अब ठीक है, है ना, ख़त्म प्यार से सब कुछ। वो बहुत कोशिश करेंगे कि वापस इस जोन में आ जाओ, आपको आना ही नहीं है, नहीं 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 मैं नहीं आने वाला, मैं अपने लिए सोचूंगा। जिस दिन अपने लिए सोचने और जो आपको रियल प्यार करते हैं उनके लिए आपने सोचना शुरू कर दिया तो हो गया खेल खत्म। तो ये कुछ चीजें हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपनी बाउंड्रीज ड्रॉ करनी है। दूसरा, अगर आपको साइंस, यही साइंस है, मतलब वही बाउंड्रीज तो ड्रॉ करनी है आपने। दूसरा, हर वक्त अवेलेबल नहीं रहना है, हर वक्त अटेंशन नहीं देनी है। तीसरा, अपने लिए आपको सोचना है। और चौथा, हो सके तो कट ऑफ कर दो, that's it. Reply apply करने की कोई जरूरत नहीं, कोई स्टेटस चेक करने की जरूरत नहीं है। वो कितना भी कुछ करे एकदम ठीक है, नंबर नंबर हटा दो, घोस्ट, बहुत फायदा होगा। देखिएगा आपका आत्मसम्मान बचा रहेगा। बाकी हमारे कोर्स को आप जरूर अवेल करें, शानदार कोर्स है, ठीक है, मात्र छह सौ रुपये का, बड़े महंगे मॉड्यूल्स आते हैं लेकिन हमने बहुत सस्ते में निकाला है। हम चाहते हैं कि हर एक इंसान इसको अवेल कर पाए। Thank you so much.